आज के यंग्स्टर्स छोटी उम्र में बड़ी काम्यावी पा लेते हैं जैसे हमारा आदित्य है उम्र सिर्फ पच्चीस साल लेकिन पच्चीस से ज्यादा लड़किया घुमा चुका है मल्टीनेशनल कंपनी में वाइस प्रेसिडेंट है अपने काम में वो इतना माहिर है कि उससे बड़ी उम्र के कई लोग उसे सर कहके बुलाते हैं और सैलरी इतनी कि उससे पूरी रयाशी करता है और अपनी कंपनी में वो नमबर वन कहलाता है आदित्य डबल लाइस्टाइल जीने वाला यंग्स्टर है महेंगी से महेंगी बाइक और सुन्दर से सुन्दर लड़किया आदित्य बहुत ही शौकीन यंग्स्टर है उसे कार और महेंगे कपड़ों का बहुत शौक है उसकी लाइफ का फंडा है जीओ तो शान से और वो रहता भी है इस आली शान 5BHK के घर में इंसान को अक्सर जो मिलता है वो उसकी कद्र करना भूल जाता है जैसे कि आदित्य चोटी उम्र में इतनी काम्यावी हाथ लगी कि आदित्य उसे ग्रांटिड लेने लगा अपने आपको सबसे बड़ा समझने लगा अपने एहम के चलते होटल में उसने मारा मारी की तोड़ फोड़ की और एक आली शान होटल को खंढ़र में तबदील कर दिया शादी के मंडप में घोड़ा लेकर पहुचा और वहाँ अपने घमंड के चलते उसने शादी के मंडप को शमशान बना दिया दारू के नशे में इस तरह धुत था कि उसने पूरी वाइन शॉप को जला कर स्वहा कर दिया कल जिस आदित्य के पीछे लड़कियां पड़ी रहती थी आज पुलिस और स्पेशल फोर्स पड़ी हुई है कुल मिला के एक शरीफ well-to-do इनसान से अब वो एक most wanted criminal बन गया है शहर में इतने सारे ब्लास और अभी तक intelligence की कोई report भी नहीं आई पबलिक confused है सर बाते बना रही है वो आदमी ने किया नेकसलाइक ने या किसी आतंगवादी ने वो पागल है मुझे उससे कोई मतलब नहीं just go and catch him सर सर हम एक address मिला है इंस्पेक्टर आनन यस सर can you handle this handle ही नहीं सर मैं handle करके मैं उनसे सच उगरवाऊंगा पुलिस अभी तक इस हादसे के बारे में कुछ भी पता नहीं लगा पाई है जैसे ही हमें इसके बारे में कोई जानकारी मिलेगी हम आप तक पहुचाएंगे हर बंदा खुद को हीरो समझता है पर मेरी लाइफ में मुझसे बड़ा विलन कोई नहीं है मेरा नाम अदित्य है उम्र 25 साथ मुझे लगता था पाठी मस्ती फ्रेंड्स लड़कियां याशी दारू लाइफ है तो बस यही है पर मैंने सुनाए कि आत्मा हत्या वही करता है जो प्यार में 100% मार्क्स लेकर पास होता है जो फेल होता है वो यह कोशिश कभी नहीं करता मेरी इस कहानी में कई किरदार है उनमें से एक है यह लड़की विनिशा मैं और विनिशा कभी लिव इन रिलेशन्शिप में थे इसलिए इसे लगता है मैंने इसके प्यार का खलत फाइदा उठाया और अब इसकी लाइफ का सिर्वे की मिशन है और वो है मुझे अपने हाथों से मारना She wants to kill me Hey Bro अलो, अर यूखे, अलो यहाँ, छाल तुम जैसी हसीना हो, तुम्हें रोज मरने को तैयार हूँ तुम्हें तो लोकर मे रहना चाहिए, वरना पूरा शेहर घायल हो जाएगा अक्सर लाइफ का दी एंड आक्सिडेंट से होता है, पर मेरी लाइफ शुरू हुई आक्सिडेंट से अंजली को देखते ही मुझे पता चल गया, कि वही मेरी लाइफ है अंजली के प्यार का कुछ इस तरह मुझ पर बुखार चड़ा, कि अब उसे पाना मेरी लाइफ का सबसे बड़ा ड्रीम बन गया है मैंने तो सोच लिया है, अब मैं ये लाइफ बिना अंजली के नई जी हूँगा अंजली है तो अदित्या है, I love you अंजली लोग मुझे स्टर्ड और प्लेबॉय बुलाते हैं, लेकिन मैं लाइफ बॉय हूँ हाँ, या एक्स्क्यूज मी, सर, सर कौन है ये चरकोट, इतनी सुन्दर लड़की लेके आया है और उसके सामने बरतन साफ कर रहा है सर, कार नमबर 4565 ठुग गई है सर, वाट मैं जब पाक कर रहा था तो किसी ने पीचे से आके ठोक दी उसे यो बलड़ी इडियट, मेरी कार का आटो रिक्षा बना दिया क्या ओ नॉ हाई, पैचाना मुझे अरे, उस दिन जिस बेचार को तुमने ठोका था, वह मही तो हूँ वाट? क्या यार, तुमने पैचाना नहीं? नहीं तो बंपर टूड़ गया, डिक्की अंदर खुज गई अरे, आज कल की लड़कियां कितनी मतलब ही हो गई है एक तो ठोकती हैं, उपर से भाव काती हैं और पपलु टपलु को रेस्टोरों में लाकर रोमांस रोमांस खेलती हैं काम वो डालना काम में देसेगी और उसको अर इसको आई लव यॉर मुझको हुआ रही हो कितने पैसे चाहिए? सौ करोड वाट? इतने पैसे नहीं है ना तो मेरे साथ एक कॉफी पिलो बस सब सेडल हो जाएगा एक बात बताओ तुमके यह मुझसे लड़ने आया हो अरे लड़ने नहीं आया हूँ तुम्हारी हेल्प करने आया हूँ वैसे उस थाकेवे का नाम क्या है? शट आप जायंत ओ, शट आप जायंत एक काम करो उसे ड्रॉप करो और मुझे पिक अप करो एक्स्क्यूज मी? देखो ना तो तुम्हारा बॉइफ्रेंड तुमसे प्यार करता है ना ही तुम्हारे दिल में उसके लिए कोई फीलिंग्स है मैं जानती हूँ मेरे दिल में उसके लिए क्या फीलिंग्स है ये तुम्हें प्रूफ करने की जरूरत नहीं है अगर प्रूफ कर दिया तो तुम्हें मेरे साथ कॉफी पीनी पड़ेगी क्या हुआ? गाडी को ठोक गिया किसीने अगर देख रहा है आज कल किसी का भी भरोसा नहीं है कॉन किसके साथ मैल्ठावर किसको देख रहा है अच्छा अभी तुझे कारता हूं अभी तुझे कारता हूं अभी बलड़ी एडियट दिखता नहीं अंध्य हो क्या सॉरी साथ माफ इभतिए आप इस तरह किस्टमर्स को और और हैजिनी खिला दे हो इस इस हाव यू डिल विकस्टमर्स उस तिन एक्सिजिट के बाद अगर अगर मर जाता तो अच्छा होता लेडिस और जेंलमन आम न्यू रिक्रूट इन वेरी बिग मॉल्टिनाशनल कंपनी मेरे टैलेंट को परखने के लिए मुझे एक छोटाज़ा प्रोजेक्ट दिया गया है सो प्लीज विश मी लख अल बेस्ट इन विच कंपनी ब्रो कंपनी अलकाइदा इस इस किसमिस इस प्रोजेक्ट के लिए मैने इस होटेल में आर्डी एक बॉम प्लाइंट किया है पांच मिनट के अंदर एक किलोमेटर के रेडियस का सारा इर्या डिस्ट्रॉय हो जाएगा अगर कोई भी बच गया तो मेरी नौकरी चली जाएगी तो प्लीज मेरे साथ को आपरेट कीजिए बाच मिनट बाप किसी को बतानी चलेगा भागो अरे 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 बुको रुप जाओ यार मेरी लौकरी चली आएगी जाओमत मेरे उस्कार की बंदुआ लगेगी भागने का कोई पाइदान ही है अरे मच आए इसको कहां गए सब किसी ने का यहां पर बाउम है इसलिए सब भाग गए और जायन्थ वो दक वो रहा डरपो ग्रेस में सबसे आगे और तुम यहां मेरी खातिर रुके यह तु चलो यहां से रुके क्यों हो बाउम भट जाएगा वो अफ़ा मैंने ही फेलाई थी तुमें क्या लगा इस तरह की अफ़ा पहला कर तुम हीरो बन जाओगे तुम एक बार कहके तो देखो तुम्हारे लिए हीरो तो क्या टेररिस्स भी बन जाओं यह स्माइल मार डालेगी पर तुम्हारे साथ जीना चाहता हूँ प्लीज एक कॉफी पीलो ना सारी सारी उस आक्सिडन के लिए कॉफी आदित्य का ड्रीम अपुरा हो गया था पहले जो वन वे ट्राफिक था अब टूवे हो गया अंजली और आदित्य की लव स्टोरी परवान चड़ रही थी आदित्य का लड़कियों के साथ बैठना और उनके साथ बात करना बिलकुल पसंद नहीं था इसलिए उसने उस पर बैन लगा दिया सिगरेट पीना और शराब पीना भी अंजली को बिलकुल पसंद नहीं था उसने उसकी शराब और धंदे में उनकी टककर का कोई भी नहीं था। रघु और साधू दोनों सगे भाई उनके लिए काम करते थे। सारा धंदा वो दोनों ही मैनेज करते थे। जिस दिन देवराज भाई को पता चला कि उनकी बेटी नशे की आदी हो गई है। उसी दिन से देवराज भाई ने नशे के धंदे पर फुल स्टॉप लगा दिया। और पलट के उस धंदे की तरफ देखना भी गवारा नहीं किया। लेकिन साधू और रघु इसी धंदे को आगे बढ़ाना चाहते थे। देवराज भाई ने रघु को मार डाला। साधू को ये बात बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगी और उसने ठान लिया कि वो उससे बदला लेगा। जब कमला को वो रिहाब सेंटर ले जा रहे थे तब साधू ने उसकी गाड़ी के नीचे बॉम लगा दिया। साधू को लगा कि कमला भी मर गई पर कमला जिन्दा थी। तुम्हे मेरे डाड से बात करनी होगी। ठीक है चलो तुम्हारे डाड से बात करते हैं। और डाड नहीं माने तो भाग कर शादी करेंगे। पकड़ी गए तो पता है क्या अंजाम होगा। तो अपनी जान दे दूँगा। रियली? रियली मतला रियली। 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 अंखे बंद करो। रियली। रियली। यह ए मतलब? इह मतलब हमारे नाम, अंजली अधित्या. तो… तो क्या? अगर तुम मुझे बतादो कि आज क्या स्पेशल दे है, आज मेरी। याँ आञा। एक मिनेट हाँ। यास। कि बंपर ओफर के साथ कंडिशन सप्लाई का लोचा करती है हाँ ठीक दो साल पहले हम इसी जगा पर मिलेते हैं ना तुमने आज से दो साल पहले मुझे फेस्बूक पर फ्रेंड रिक्वेजिती है ना नो यह नहीं हाँ तुमने आज ही के दिन मुझे प्रपोज किया था नो म हैंने प्रपोज नहीं किया था तुमने चिया था और आज वह दिन है है वह तो रहो मुझे सब्सक्राइव आपना बढ़ने भूल गया लेकिन तुम्हें ही यात था आज के बाद में अपना बढ़ने कभी नहीं बूलूँ ग่ा Just shut up. This is too much. मैं अपना birthday बुलाओ, तुम्हारा थोड़ी. हम पहली बार कब मिलें, तुम्हें याद नहीं. तुम्हें प्रपोस किस दिन किया, वो भी याद नहीं. मेरा birthday याद नहीं, कुछ भी याद नहीं. मैं ही पागल हूँ जो तुम्हारा birthday याद रखे, मैं ये सर्प्राइस प्लाइन किया, और एक तुम हो जिसने मुझे निराश कर दिया. मैंने कब का कि मुझे ये सब याद नहीं है? लाया, जब मैंने पूछा आज क्या स्पेशल है, तो तुम्हें बिल्कुल याद नहीं था. इसका मतलब यही है ना, कि तुम मुझे से प्यार नहीं करते हो? सब कुछ भूल जाना भी प्यार होता है. मेरा प्यार इतना गहरा है कि उसके आगे मैं सब कुछ भूल गया हूँ. आज के बाद मैं सब कुछ याद रखूँगा. प्लीस. अब रहने दो. प्लीस, तुम्हारे लिए मैं सारी भूरी आदेते छोड़ चुका हूँ. अने लड़कियों से बाद भी नहीं करता हूँ. चाहो तुम मेरा फोन चेक कर लो. लड़की का नंबर तक नहीं है. देखो. नहीं मानती ना. फोन का स्पीकर अन करता हूँ. ये लो. हेपी बर्ड़े आदी. क्या हूँ आदुम चुपके हो? ओ, असपस लोग हैं क्या? जब भी में किस करते हो, तुम प्रप्लाई में मुझे किस करते हो. आज क्या हो गया? आदी. हे, कौन हो तुम? अलो, ये सब बोलने की हिम्मद कैसे कि तुमने बैव? चीटो. अब, सुब करो यार, ये लो. आ, थेंक्यू जाओ. अंजली, अरे, अंजली सुनो मेरी बात, अंजली. अंडर वर्ल्ड का बेदाज बाद्शा है साधू. साधू सेंग. ऐसा कोई काला काम नहीं है, जो साधू नहीं करता. यो समझ लीजिए कि खौफ का दूसरा नाम है साधू भाई. चेक, ब्रदर. जब दे रिकी. जिस तरह कमेट्टी में बार-बार कमेट्टी कमेट्टी बोलते हैं ना, बाई. वैसे जेस में बार-बार जेस जेस नहीं बोलते हैं. जेस बोलके मैं अपने शूटरों को चेक करता हूँ, समझा क्या है? हलो? बाई, कमला ने हमारी दुकान पर हमला कर दिया. क्या बूल रहा है तू? मैं वहाँ पहुँच रहा हूँ. भंटरों, किसने कहा था कि देवराज की छोकरी कमला लुढ़क गई है? बाई, आप उन बोला था, आप उन नहीं उस दिन आपको वो ब्रेकिंग निउस दी थी. अच्छा, इधर आ? गोलू-मोलू-कालू? यह, तू गेम खेलेगा? कौन सा? अरे, जिसमें छड़ी को बॉल से मारते हैं. गोल्फ? हाँ, यह देख, ऐसे उठाया और ऐसे पकड़ा. देख रहा है ना? जी भाई, अच्छे से देख. वाल तुमें आप उनकी भी दुलाई हो जाएगी. भाई भाई, देखो ना, आज जीत गए, जैसमें आज जीत गए. जो सादू को पक्की ख़बर नहीं देता, सादू उसकी ख़बर ले लेता है. अरे, बाबा, मुझे खून खराबा पसंद नहीं. अब उन्नक अप्ला किया है, माई को पता नहीं, चलना मंकर. महें गया काम से. अरे, ये क्या किया तोने, अपने आपको मार दिया? उस दिन जब कार में भ्लास्ट हुआ था, तो अपने को लगा कि कमना मर गई. पर बाद में अपने को पता चलना, कि वो नहीं मरी थी. सिर्फ उसका बाप बरा था. अरे, तो क्या हुआ, छोटी मूटी गलितियां हो जाती है, अपने आपको मरने की कैसर होते? ओ क्या है, भाई, कि अपने भी आपसे सच चुपाया था, जूट बोला था. मतलब? भाई, जब आपसे कोई जूट बोलता है, तो आपको क्रोध आ जाता है. इसलिए मैंने सोचा कि आपके हाथों कुटे की मौट मरने से मेतर इंसान की मौट मर जाओ. जूट उसने बोला, तो मैं तुझे क्यूँ मारूंगा बता? मुझे ऐसा लगा था. अरे, तू तब मुरता, जब मुझसे जूट बोलता, खाली फोकट कोला पूरी घुजा के भेल पूरी निकाल ली. आपकी खुशी के लिए, अपने खुद खुशी का ट्राई मारा, अब आप उनको एसी वाले होस्पिटर ले चलो. होस्पिटर ले चलो, मरने का शौक था ना? ये ठकले, ये जल्दी टपक जाएगा, इसको शेयर ओटो में डाल के भागा दे. बेकार की मच-मच आप उनको पसंद में. अब ये ठकराल, गेम में कोई लोचा कियागे. भाईव, आपके हाथो मरने से अच्छा है, अपना खुदराम नाम सत्य गर लेता हूँ में. ये चलो बै, जली-जली करो, अभी स्मिमिंपूल का भी काम बाकी है. ये वही विनीशा है, जिसके दिल में आदित्य के लिए पहले जितना प्यार था, आज उससे ज्यादा नफरत है. इसे लगता है कि आदित्य ने इसकी फीलिंग्स का फायदा उठा के इसे अपनी से दूर कर दिया है. कुछ भी हो जाए, ये आदि को मार कर अपना बदला लेना चाहती है. आदित्य को कई बार मारने की कोशिश कर चुकी है, और हर बार इसका वार पहले से ज्यादा खतरनाक होता है. ये कुछ लीजा वाले है, ये कुछ भी ले जात साथ है. इस भी ज़ा आप यहां. इस्टर कपूर आप यहां? यह यह यह. थाइक्स पूदी अहले. इतनी चोटी डिक्की में घुसके, किसके लिए फील्डिंग लगा रहे थे? फिल्डिंग नहीं, सेटिंग कहो, जो मैं तुम्हारे लिए कबसे लगा रहा हूँ ओफिस कता होने के बाद, तुमने बताया था ना, कि तुम घर जाकर तल्ली हो जाती हूँ तो चार पिक्स डाउन होने के बाद, तुम्हारे घर में घुसके, मैं तुम्हारा फाइदा उठाने वाला था पर ये दिक्की तो खोलने का नामी नहीं ले रही थी दिक्की में छुपने के बजाए, अगर आप छुपके से मेरा प्रमोशन कर देते तो शायद कश मेरे हाथ में इतनी पावर होती ना, तुम्हें ने तुम्हें सीधा अमेरिका का प्रेसिडेंट मना दिया होता लेकिन हमारे एमडी उस जाहिल डफर इंसान ने उस जूनियर अधित को हमारा बाप बना के भीज़ दिया तो मैं आतित्य अपर ड़ोरे डालती हमा तुमझा, तुम्हार का मैं कर दूंगा मेरे प्रमोशन की बात करो ना डार्लिंग मैं हो ना ए ए स्टीफ ए रुक यार् स्टीफ, क्या कर रहे है, मुझे पर भरकावा की हुए मेरी क्या हुकाते सर कि मैं आप पर भड़कूंगा वैसे भी मैं ठह रहा है क्लर्क और आप बॉस है बॉस बोलता है अरे स्टीफ, रुक यार्ट लिफ्ट तो आप जैसे बड़े लोगों के लिए होती है मैं तो सीड़ी से चला जाऊंगा अब आइडिया आया आदी आदी, वेट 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 मैं आया है थांक्यू क्या आदी, तुम और स्टीफ तो बचपन के दोस्त हो ना तो तुम्हारे बीच में ये पंगा कैसा मेरी लाइफ में लड़की आती है तो उसका क्या जाता है यह गलत है, तुम्हारी लाइफ में अगर लड़की की एंट्री होगे तो दोस्तो आपने आप एग्जिट हो जाएगे दा, वैसे स्टीव को अचानल प्रमोशन कैसे मिल रहा है, इसकी बज़ा हमारी फ्रेंशिप नहीं है, उसका टैलेंट है, अरे वा, तुम्हारी इमानद नहीं रे, इस बार नहीं, वो लेट आएगा, जैसे यह प्रेजंटेशन शुरू होने वाला होगा, वो अपने बैग में प्रोजेक्ट की सीडी ठुटेगा, जब सीडी नहीं मिलेगी, टेंशन धीरे धीरे पड़ेगी, जब उसका प्रेजंटेशन कवीता प्ले करेगी, यह चीटिंग है, एक्जाक्ली, स्टीव अपने प्रोजेक्ट की सारी उमीदे छोड़ देगा, जैसे ही चेर्मन कवीता के प्रोजेक्ट का अनॉंसमेंट करेंगे, एक्सक्यूज मी सर, एक गलत वैमी हुई है, यह प्रेजंटेशन कवीता की नहीं, स्टीव किये, फिर उ यह कपूर सुनाएगा, स्टाम, सर, यह कवीता का प्रेजंटेशन नहीं है, लेकिन बात इतनी सीधी नहीं है, पहले भी स्टीव ने जू भी प्रेजंटेशन बनाए, वो सारे कवीता के थे, मिस्टर कपूर, टेक निसेसरी अक्शन, शूर सर, थैंक यू, यह सब क्या था सर, तुम्हें चीट किया रहे, हेलो, एक विट, अच्छा में आ रहा हूं, मैं जब कॉन्फरेंस में था, तो अच्छी ने मुझे फोन करके फॉरण मिलने को कहा, और मैं सब कुछ छोड़ ज मैं इंपोर्टन मीटिंग छोड़ कर आया हूं, यह समान किसका है, तुम्हारा, I am breaking up with you, इन सूट केसे में तुम्हारी दी हुई ड्रेसे, गिफ्ट्स, डियो, वाचेज और बाकी सारी चीजे है, मैंने फैसला कर लिया है कि अब मैं तुम्हारी एक भी चीज अपने पास नहीं रखूंगी, तुमसे नाता तोड़ कर, मैं कल से एक नई लाइफ शुरू करने वाली हूं, जयन्त और मैं शादी कर रहे हैं, गुडबाई, ए अंजली, अंजली पागल हो गई हो क्या, टेट भूल गया तो किसी और से शादी कर लोगी, वैसे मुझे सबकुछ याद है, पहली वाराम 15 देपरिल को मिले, दूसरी बार में सेकेंड को, तुम्हारा बट्डे 11 सेप्टेंबर, इतना काफी आउर सुनाओ, ज़रूरत नहीं है, वैसे भी अब मेरी बीटी को तुम्हें कोई इंट्रेस्ट नहीं है, अंकल ये क्या कह रहे है, डैड इससे बात करन और मुझे भूल जाना, ओके? कभी मौका मिलेगा तो बदला ज़रूर लूँगा एई स्टीफ, जल्दी अपने वाले रेस्टोर पे आना यार मेरे प्रमोशन की वाट लगा के कविता को आगे पहुंचा के यहां पे बखलोली, पीकर कटर में गिरना ओके है, राशन बानी लेका चैनल नोट होगा, आएट चीटिंग, आएट चीटिंग मेरे प्रमोशन की वाट लगा के कविता को आगे पहुंचा के यहां पे बाबा की तरफ प्रवचन दे रहा है देगा मेरे मेल को एकदम डेंजर है, एक बार चार्ज किया तो सीधर सबको आउट करेगा, तुने क्या सोचा थादित्या अकेला है, चल चार्ज हो जा मेरे दोस्ट, सब के वेकेट उड़ा दे, यह काना बोट शाड़ा बन रहे ला है, मार इसको, यह लंगुर मारेगा, जालो रहे, लगता है, इसके मौत आये, जो अप उन से पंगा लिया है, आज तुझको कोई नहीं बचा सकता रहा है, मामो, यह हैल में तेरा स्पिर बताएगा, तुझे नहीं बोल, भोल, राज दिलका, खोल, बटाता है या नहीं, बताता हो बाई, अब भी बताता हो जल्दी बोल, भाई, वो लोगोंने लड़की चुपा के रखिए, एड्रेस बता, बता रहा हूं पत्वा को जुपाया है तो जल्दी भूल तो हाइलेंड अपाट्मेंट नाइन फ्लोर फ्लाइट नूमर 99 शेर्स अरे मेरे शेर्स गटाटी एक सथ डर्ने का नहीं लड़ाई जगड़ा अब हम सब यार है यार यार करो आपस मप यार चलो काये का यार वे थर्ड स्टैंडर्स से मुझे बेस्टी बेस्टी कहें के नौकर बना के रखा है तो साल पहले इसका दिमाग हुआ था अब ता दिमागी गाया वो किया है ये भी सच है अजले वस्लड़की ने इसकी लाइफ बर्बाद कर दिये तुने कितने पाप की है आज मेरी वाट लगा के तो यहां पी के इंज्वाइ कर रहा है नौकरी के बैंड वजाई फिर मुझे बजवाया है अपने को वाइलेंस बसंद नहीं वाप उनकी बॉटल है दे इदर मेरा इसमें कोई आतनी है स्टीव यह सब उसका पूर का प्ला सच में तुने पीना बन कर दिया था फिर शुरू किया मतलब पार्टी अरे मतलब यह के यह टली होकर गटर में गरने वाला है और तो और यह सब की धुलाई करने वाला है अभी अभी पार्टी शुरू हुई है अंजली के साथ तीरा बैट लग गया अंजली के साथ तीरा आप उनको बदा? यही पो लेटा रेगिया? यही निशानी बची आप लेटा तुझान गया ना आझली तुझसे कितनी नफरत करती है? हाए Mr. Useless Fellow Aditya दो साल पहले तक मैं हमेशा खुश थी तुम्हारी मेरी लाइफ में एंट्री होई और मेरी लाइफ बरबाद होगई हम तो रोज मिलते थे लेकिन तुम्हें मेरे बारे में खुश यार नहीं रहता इसलिए यह पक्का हो गया कि तुम्हेरा प्यार प्यार नहीं जोग था यह चीटर इंशाट तुझे गेताउट कर दिया उसने जब चीज़े लोटाई तब भी उसके आखों में प्यार दिख रहा था मुझे जैसे गली के कुत्ते को भगाते हैं वैसे तुझे लात मार के निकल गई तुझे एक करवा सच बोलूं क्या चाटिंग, डेटिंग, मीटिंग और फ्लेटिंग यह लड़कियों के शौक होते हैं अगर तुम बात करो लाव शादी और लाइफ साथ बितारने की तो वो तुमें बोज मानने लगती है और धीरे से पतली गली से सटक लेती है बेव फसनम मेरी अंजली अची नहीं है वो छोड़ यार उसके साथ दो साल इंजोई किया ना मैरे मैंने एक बार भी एंजोई नहीं किया तो लाइफ से अंजली को कंट्रोल अल डिलेट कर फ्रेंड्स को एड़ कर और लाइफ से रिस्टार्ट कर मैं सुसू करने जाएगा लड़की मांगती है तो बता अपे देखेंगा तो देखते रहे जाएगा एवान है मस्त है एकदम मस्त लड़की बुड़ इवनिंग सुड़ इवनिंग कम कविदार बैठो अराम से बैठो एसी बे भी गर्मी का एशास अरे तुम लोग अपी तक जिन्दा हो वा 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 खपूर क्या टाइमिंग है तेरी मतलब मतलब तेरी को यहाँ देखकर हाथ की हत्यली में सलट खंजली हो रही है क्योरे स्टीव इतना सा मोने के बाद में तु एस दुखेबस के साथ है कौन क्या है मुझे सब पता है इसने तुम्हेरे टकले वेज मंचुरियन विट पनियर बिरियानी शेजवान चोटी के साथ है वो भी इसको छोड़ दे पगेर उसको अभी बताता हूं तुश्रिप में हाथ साफ मात करो प्लीज कैफोल सर कैफोल तुम्हारा धहन के सर्फ बिल की तरफ होता है सेक्रिटी वालों को बुला और उसकी धुलाई करो अच्छा उसका साथ दे रहे हो दुष्मन का दोस्त अपना दुष्मन होता है अशल्या आप तुम सब मेरा जने दुष्मन हो पाजाओ रहे है है कि अज़ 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 कि मेरे और मेरे दोस्त के बीच आग लगाता है रस्ता साफ भागो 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 अहाँ मेरी कार मुझे लगा था उस लड़की के लिए तू मुझे अपने डैड हम सब को छोड़ के चला जाएगा कभी नहीं सहीए सहीए वैसे जिस तरह भीशी एक बच्चन हो ही था बच्चन के लिए उसी तरह यह अपने पापा के लिए यावा अभी तो लड़की ने इसे टांग दी है अब डैडी को क्यों बीच में घसीट रहा है उस लड़की की वज़े से इसके डैड दूर हो गहते रहे रहे बहु उसने उने ओल्डेज हों में भिजवा दिया है रियाब सेंटर में ओल्डेज नहीं अच्छा इसके पापा भी बड़े नशेडी देख्या सिर्फ नशेडी नहीं होस्तन कोठा जुआ ड्रग्स साब के शौकिन जसके को मस्के की तरह भगाने के लिए रियाब बेज दिया है और हमारा के बंदू पपा को याद कर रहा है अच्छा यानि इसका दिमाग अब प्यार से पापा पर शिफ्ट हो गया है अच्छा यादी को भूल गया है सारे दोस्तों को भूले गया है अच्छा बूल जाओंगा उसकी एक पर निशानी नहीं चाहिए इस थर्ड क्लास अंगूठी को भी फेग देता हूँ ओपर धक्का दे चान्त हादटर भाई आजा आजा ओ श्टीर डाड यहां क्या कर रहा है तो आपकी को डूड़ने के लिए बटक रहे थे साथ में आधी भी यहीं पर है क्या तो वह अंदर नहीं जाता तो आप बार के साते हैं दीवार कूद के अच्छा पिर वह अंदर किसे उठाने के हैं क्या मनोहर कहीं मिल नहीं रहा है हां सर उसके साथ साथ कमला भी गायब है पेशिंट इस इंपोर्टेंट चलो ढूंडो उन्हें सब्सक्राइब कर रहा है क्या कर रहा है यह समींको मेरी कोरान की तरह क्यों गूम रही है जलती से मिस्टेक हो गई यह मिस्टेक बहुत भारी पड़ेगी अब तुम दोनों कौन हो बेटा है तुम्हारा नहीं मनोहर का मनोहर के बेटे हो अच्छा कि अच्छा पकड़ो जाओ जाओ पकड़ो जाओ अच्छा बनाया इसको बोलते है नो लोचा वह जो सोचा यह करेक्ट है यारा आप कितारी मैं कर्ती हुँ ना यह कौन है यह तो कमला है अब इसका नाम नहीं पूछा डैडी की गल्ट्रेंड अपने बंधू की नहीं मम्मी डाड़ी येस माइसर अगर दारू है मेरी लाइफ तो कमला है उस लाइफ का प्यारा नशा आई लव यू आदार काट पी एज देखिए ना मेरी उम्र सेंचुरी मारनी है तो मुझे कमला चाहिए तो बड़ा बेटा चोटी मां के पैर चुके आशिरवाद लेगा और चोटी मां बड़े बेटे से कहेगी तुझे मेरे भी उम्र लग जाए प्यार में इम्तिहान होता ही है लेकिन मैं बाप और बेटी की बीच नहीं आना चाहत एक्सेप्ट कर लिए तो यह मेरा लाडला मेरा इकलौता मेरी 31 गर्फ्रेंड अपनी साथमी मा यानि कि मेरी साथमी बीवी को आखिर क्यों एक्सेप्ट नहीं कर रहा है यह ऐसी जिन्दगी जीने का क्या फाइदा इसलिए मैं यह जहर पीकर मर जाओंगा यह सामत करो रु मुझे करेंगे तो फिर समाज क्या करेंगा यह चश्मिस एक तम सही बोल रहा है चुप करो ड़ी वह जहर मुझे दो बिलकुल नहीं दूंगा अगर दे दूंगा तो तू अपना फैस्ला पतल लेंगा वैसे हम जाका रहे है घर पे खंबा पड़ाया गर में उस धोके बास लड़की के लिए मैंने टोटल पीना बंद कर दिया अब क्या करेंगे तो खरीद लेते हैं ना वान टू थ्री फोर फाइव टेन फुल बॉटल्स खरीदे टेन फुल बॉटल्स खरीदे तेन फुल डैड़ी को तो दारू चाहिए मैंने सिग्रिट मांगी है साहब के लिए दारू मिम साहब के लिए सिग्रिट ऊपर वाला इस टली चर्सी जोड़ी को बनाये रखे एए इस लड़की को दे कपड़े कम टट्टू जादा दिखरे ले हैं तेन फुल बॉटल्स विस्की बॉक्स में डाल के दिना मेडम पैसे मेडम मेरे पैसे है अलो मेडम दंदा क्यों मंदा करे लिए अगर जैम में पैसा नहीं है तो हम सब का दिल बहला के चली जाओ यह क्या है चोटा बड़ा जैसा भी हो धन्दा धन्दा होता है इन कौडियों से तुझे कुछ तुमीली जाएगा जा जाके बेज दे चाल रोकड़ा निकाल जाके सादू को कह दे कमला लॉट आई है सादू भाई का नाम लेकर फ्रीकी धारू मतले जा मुझसे बोल नदिया बहा दूंगा अप उनका फंडा सुन ले जब आप उनको नेन नहीं आदी ना तो आप उन दूसरों की नीन उडाते क्या चलना फिर मेरी भी थोड़ी नीन उडाते तुझे तो मैं सीधे नर्ग छोड़ क्या होंगी Smoking and drinking is injurious to health अरे यह गरम केटली शिमला मिरचे को कहा से ला है यह है मेरी कमला यह तो सिर्फ ट्रेलर है कमला का हमला पूरी पिक्चर तो अभी कमला ने दिखाई का है यह डौनों की डौन है भाईयों की बहन है गुंडों की गुंडी है पूरा अंडर वर्ल्ड कमला का नाम सुनकर थर-थर कापता है कमला की कमलागीरी देख कर अच्छे-च्छे भाई-भाईगीरी भूल जाते है अभी नहीं उठेगा चलो येस अपनी अपी बोतल उठालो दारू लाने के लिए दुकान क्यों जलाई यह तो एक किलास पानी के लिए कुवा खोड़ टालती है वह तो देख गया कमला का हमला देखके मेरा सिर्च चक्रा गया सादु भाई आज से आपकी दुकान बंद देवराज की बेटी कमला वापस लोटाई है वो आप से अपने बाप की मौत का बदला लेकर रहेगी मैंने एक आदमी को उसके पीछे भेज दिया है मौका मिलते ही वो उसे टपकाटा लेगा अगर तेरे आदमी ने उसे चुआ ना उसका गेम मैं करूँगा वो मरेगी तो मेरे हाथ हो ठीक है भाई जैसा आपने कहा है वैसा ही होगा आज तो नहीं बचेगा दित्या इतने दिनों से अंदर जो बदले की आग सुलग रही थी आज ठंडी हो जाएगी तुने मेरे प्यार का फाइदा उठाकर मुझे यूज करके फिंग दिया आज तुग गया काम से वहाँ पर है वहाँ पर कोई तो है उधर उधर है साधू इस तरह बखला गया कि उसमें अपने आदमियों को कमला को ढूंद कर लाने का हुकम दिया तेरा घर है के शीषमेल आइम प्राउड आप यू माई साण डेटी इतना प्राउड माद हो यह घर इसका खुदका नहीं है कंपनी ने दिया लड़की के चकर में अपना घर नहीं बनाया इसलिए यह घर है आइम सॉरी डेटी हालो डालिंग आश करते हैं भाई वह सब राविडेज अपाट्मेंट में कहें हैं कि बैस्ति आज कॉनसा को ganze 3 पाज जन्वरी जिने इसए मंडे जन्रब है अब सब मेरे बेस्टी को अपने एकलोदे बेस्टी का बड़्डे तक जाद नहीं मेरे डैडी को भी याद नहीं लेकिन अंचली को याद था एखना कितना मस्ट केक बनवाया तेस्ट करके देखरो उसने सिर्फ केक दिया ना मैं तुझे राप्ची गिफ्ट दूँगा तेरी गर्फ्रेंड तुझे तेरे बड़्डे पर छोड़के गई ना लेकिन तेरा बेस्ट्रेंड तुझे उससे भी बड़िया गिफ्ट देगा हाई लालाला शेदान अंजली को बूल जा और पादमा के साथ का दम बड़ा अब ऐसी गिरेवी हरकत करके अंजली को नहीं बुलना अखिली है अखिली है मैं ही जाओंगा मैं ही देखंगा इस अखिली है अखिली कि वह इसका तो पर उसका तो पर उससे देख के सर्मा लगी तुछ करना अरे वो लड़की नहीं है वो लड़का है अरे जश्मेश को बादे या श्राब दे रहा है विए बटे को श्पेशल बना ने जाताएं और अश्पेशल भी और आजकल सब को वनारीटी पसंहें मैरे 15 000 है गए 50 000? आखिर मैं सबसे हटके हूँ शीचे ठाकीद डैरी ये सब क्या है इश आते वेक्स हम अपने सब कपडिने लाये थे ना तुने जो बाइक दिया था उसमे यही तुथे तो मैंने पेहन लिया कैसी लगती हूँ छी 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 एकदम चीछोरे अरे बेटा ये तो एकदम लेटेस्ट फैशन है वाव वाट फिगर अरे डैड़ी नहीं बहुत जोले बहुत जोले वाँ पर मच जाओ तुम ने पहले से किसी को रेंज किया है तो मुझे क्यों बुलाया तू कौन सी कंपनी से आई है मैं किसी कंपनी अपनी का गुलाम नहीं आजाद पंची हूँ डैड़ी चिछारे पंची अज़ा की नहीं लड़का है यह भी औरत नहीं है आप्मी मतलब उसके पास वो नहीं वो है इसको लेके जाए चलो एचलो एचलो वाट्स हापनिंग आखेर क्या हो रहा है आपर इसने मेरे कप्डे क्यों पहने हुए अरे यह पेचारी भी अपने कप्डे नहीं लाई तो आपको आदमियों क्या और इसको और तो के कप्डे पहनने चाहिए थे ना ट्राइ किया था पर फिट नहीं हुए कमला मैडम तुम्हारी फ्रेंड है मेरी फ्रेंड है मेरे डैडी की गल्फरेंड है ओ तो पुलीस आपी को ढून रही है या पुलीस ओ एक बात तो बता ही न कमला कौन है जानते हो आपको नहीं बता देवराज की बेटी देवराज की बेटी है अंडर वर्ल के सबसे मड़े माफिया डॉन की बेटी इस वक्त कौन टपका अंजली तु नहीं अंजली ना इस गर में कदम रखा तो मैं जहर पी कर जान दे दूंगा नहीं आप अकेले अंजली आएगी तो मैं भी यह पीऊँगा तुम दोनों चटो प्रण अठी आप अठी आने दो इनको चलो अंदर आजाओ कमला को मैंने कल बताया था कि आज तेरा बर्थ डेय मेरी जान बहुत इमोशनल है इसलिए इसने तेरे लिए कुछ कीमती तोफे मंगवाई सुरी मैडम मैं आपके सारे पैसे लोटा दूंगी और यहां से चली जाओंगी रो मत पादमा अंजाने में गल्ती से तुझसे मिस्टेक हो गई पैसे माइने नहीं रखते तेरे यहां आने से जरूर इस घर में कुछ न कुछ शुब होगा सही का अब आ ही गए हो तो दिल पहला के जाओ दूआ दे के जाओ खुश हो के जाओ मैडम बस आपने कह दिया ना वैसे भी मेरा काम ही है सब के चेहरों पर मुस्कुराहट लाना चलो आज अदी के बंद्रे को यादगार बनाते हैं है आपी राजेग! पद्बा भाई तुवे बलाएं मेरी पाट्डी का कबाडा करतिया, बारो, चलो बारो यहाजिए चलो बारो यहाजिए चलो रे पट्बागो जूने चलो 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 जल्दी अज़ी, कम जब ए इस वक्ता हम कान? अपनी कार में, अपने साही रत में, एकदम हैपी हैपी अजली उबेट जयन? अजली उबेट जयन… हाँ? तुने ले कहा था तु अजली को भूल गया? तु तो ऊसकी शादी मेलेदे! बेच, बेच, स्मिश! अदी! जा रे दे हुसे! अदी! क्या सें, Joshi साथ? जी बढ़ी है, अप कर दियो? अवे, ठीक से वेड़ सरा जावे? अरे? तो यहां कैसे पहुचा? फूल टाइट होके, मुझे इन्वाइट क्यू नहीं किया? हेई! इस मासूम लड़के की अपनी बेटी से शादी करा के लाइफ बर्बात करना चाते हो? शर्म याते, आन चले, वहार नेकल! तो जानता है यहां आना तेरे लिए सुसाइट जैसा है? करेक्ट बोला, यह एक सुसाइट बॉमबर है, अहल काईदा ISIS किस पिस कंपणी में काम करता है, यहां भी बॉम लगने आया होगा, पापका चलो करेक्ट करेक्टर सबको बताना है, मिस्टर, अंजली के खिलाफ मैं एक शब्द भी नहीं सुनगा, तेरे में हिम्मात है तो अंजली को ले जाके दिखा, खाली फोकट मेरा टाइम वेस्ट मत कर, तू भी जया, मदन मोहन जी, देखा आपका जमाई कैसे मर्द की तरह धंका अरे मैं से छोड़ूंगा नहीं, पोलिस टेशन जाकर तेरी कम्लेंट करूंगा, मीडिया को बुला कर तेरी धजिया उडाऊंगा, बोलूगा कि तूने अंजली का रेप किया और उसे शादी करने का जूटा वादा भी किया, और प्यार के जाल में फसाकर उस बेचारी को प्रेगनन भी कर दिया, जगपती, तुम्हारा बेटा मेरी बेटी के बारे में कसी बाते कर रहा है, आपके जमाईने जो कुछ बोला है, इतनी पूरी बात है तो मैंने भी नहीं की, क्या ढूड़ कर नमूना दावाद लाए हो, एक रिक्वेस्ट है, प्लीज एक बाहर अजली, क्या टाइम पर फोन किया है, रिचर्च क्यों वेस्ट कर रहे हो, भारा कर मिलो ना, कहा हो तुम, अच्छा, यह नहीं पता कि मा कहा हूँ, अरा बाहर निकल, मैं पहले से ही बाहर हूँ, अरा बाहर हो तो मुझे दिख क्यों रही हो, अच्छा, बताओ तुम मुझ यह तुम्हे एक लेटर दिया था, तुम्हे वो पढ़ा नहीं, तुम भइं रूखना, मैं वहाँ पर पूछता हूँ, ठीक है, चाल, चाल बरे को अच्छाव, जाओ अच्छाव, मैं अदमत करो, मैं जा रहा हूँ, तेरे अलिया नहीं परकूफ, बेवकूफ, कून बनने तुम लग कानो है जो अंजली को किटनाप करने आया है एरी तिकलो यहां से लेकिन क्यों बेड़ा अंजली को तम ले किटनाप जिल्दी चलो यहां से पकड़ लो ही सबको कोई जाने न पाये यह वेरी नाइस होस इसकी पीट के लिए बाम लेकर रहा थो और आन मिनेट यूट क्यों रहे यह लो इससे दुराई का रो मारने के अलावा तुझे और को जाता नहीं है? सरी, सरी, जानू अब गिरेवल को उठा जानू झरे, आ अएइँ सरादो अभिल्स, पिचा गरो मारै ग्या अएँ अए आएँ शोलो कर बच्राओ तुम्करे अज़ा आरे माय अदक्या, आरे मुझे कीज़, इज़, आरे आरबाग आरी, जल्ज आना रो तु बाद गारी चलादे रहा, मैं आना राजाओंगा इज़, इज़, आरे मैं आरे मैं य। पुँ कर दो ए ठाउ कर दोड़ हो आप हो ए!! जगप आप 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 मेचेफ ! कि एप! कर दो एप! फइज टाहिए… उस गारी में कम्ला है, गूताला है आज है, सोजा सोजा लोनी सुनाओ इस यहाँ मैंनe है कि विक्रमत करो सेर हमें तो क्या कम है बाकी सब बानी कम है बहुत जल्द वो लड़किया आपके पास होगी सेर इंतजार कफल मेठा होता है अरे वो देख पत्मा पीछा कर उसका पंशी चल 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 डी ओ नो वो लोग हमारे पीछे आ रहे हैं ठीक है ठीक है जल्द कि अरुटी उसका है गों कि हीया आप के यारा पुलिस भी पीछे पड़ गई हमारे भोरही कम्रा ऊपलो उसे अंचली इस मांदाइप अनचली क्याम सभी इंपॉर्टन तया है बच गया, मैं बच गया जैक एंड जिल वेंट अब दे हिल नहीं मिली मन्जिल अब या तो हो जाओ अरेस्ट या खुद को करो किल मम्मी अब गो हाओ बचल क्या गुदा कर दो खुदा वख भुदा मिली अपलाव कुछ जिली या उुदा मम्मी कि अचिछ पले वोर जोचा होगा है कि अच्छकर आगा है आगा है आगा है मुछ्म्म्मॉ अंजली जल्दी बैठो वो रही कम्ला आगे ले आगे ले यह सब कौन है अधित्या यहां हो क्या रहा है और तुमने मेरे कपड़े क्यों पैने है लव यू ना अंजली शराप पी कराए हो जिर्फ इसने नहीं हम सबने पी रखी है अंकल बाहर कैसे आए यह एक सूपर अंजली एडविंचरिस और थ्रिलिंग स्टोरी है तुम कान हो मैं एक फॉल टाइम चौर हो मैंडम चौर है चौर है चौर है एक बहुत ही काबल चौर और तुम कम्ला नाइस मीटिंग यह डैडी की गर्फ्रेंड है यह फुल टाइम अंडर्वर्ड दॉन है जिसने अब तक लव बर्ड्स हाए नजर ना लगे तुम कौन हो मैं हूँ एक प्रोफेशनल गर्ल फ्रेंड आदी के बर्दे पर इसका वन नाइट बेस्ट है क्या गिफ्ट वो एक अलग स्टोरी है फुरसत में बता हूंगा अभी बता दो कैसे तुमने काम तमाम किया है काम तमाम कर दिय काम तमाम मतला प्रोब्लम सोल्व किया दूसरे एंगल में मत सोचो मैं पागल हो जाओंगी मैंने क्या प्लान किया था औरे क्या हो रहा है कुछ दिनों पहले किसी घटिया आदमी ने मेरे डैट को कॉल करकी हमारे बारे में सब कुछ बता दिया इसलिए उन्होंने जयन के स शादी करने के लिए राजी हूँ और सामान वाले सूटकेस तुम्हें दे दिये वही कपले तो मैं और डैडी पहन रहे है इडियट शादी के बाद मुझे कपड़ों और बाकी चीजों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्या और इसलिए तुमने मुझे दिया हुआ हर एक गिफ्ट मैंने सूटकेस में पैक करके तुम्हें संभालने के लिए दिया था लेकिन भागने का प्लान बनाया था तो जहन से शादी करने का वेट क्यों क्या पहले क्यों नहीं बताये जब मेरे डाड बहुत स्मार्ट है शादी की बाद उन्होंने मुझे लास मिनट बताई और उसके बाद नो फोन्स नो फ्रेंड्स इसलिए में तुम्हारा फोन नहीं उठा पा रही थी सही टाइम का इंतजार किया और फिर मैं भाग निकली कि रूखादी गाड़ी रहा इसके बापा को फोन करने से पहले मुझे बता चल जाता मैंने न तुम्हारे बारे में इसके पापा से बहुत सारा जूट बोला है मैंने बोला कि वो तुम्हारी लड़की को गुमा पिरा के छोड़ देगा प्यक्राक करने वाले गड़वीखादी आख थे अपने बैटे को खोड़ने के खयाल से मैंने यह नीच हरकती आदी gotta रोखो रोखो यहां यह पुर्ण के बारे में मुझे तो पतायो होता जो लेटर मैंने तुम्हें दिया था उस्पे पूरा प्लान लिखा उवा था तुम मेरा बेस्टी है ना अंजली के डर से तुझे खो दूंगा इसलिए यह सब किया है भड़ मजा है तू और तेरा सौरी तुम सब नो मेरी लाइफ पर पाद कर दी उत्रा नीचर क्या यार हम सब अच्छे दोस्त है ना तो किसी की बगवास सुनिये ना शकल देख दिये वोके लाइफ मार के निकाल दिया है आँ अजली समझ न आता मेरे डड़ ने तुमारे ड़ देड को कॉल क्या और उस्टीव ने लेटर क्यु छुपाया और मुझे वह सब कोई नहीं चाहिए मुझे सिर तुम चाहिए आई लव यू अंजली मैने जो रिंग दी वो कहां है उसे सेफ रखने के लिए दूर के बैंक के लोकर में सेफ रख कर आया हूँ उसकी एक भी निशानी नहीं चाहिए इस थर्ड क्लास उंगूठी को भी फेट देता हूँ वैसी सेव रिंग तुमारे पास भी है प्लीज अंजली घलत फेमी हो गए थी रेस्टरान में तुमारा वेट करते हुए मुझे यह रिंग पड़ी मिली तुम कार रोकते हो या मैं कूछ जाओ रोको रोकता हूँ रोकता हूँ प्यार के लिए कभी-कभी जिन्दगी भर वेट करना पड़ता है तुम्हें तो यह यकीन तक नहीं था कि मैं आऊंगी अरे एक बार भी तुमने नहीं सोचा कि अंजली ने ऐसा क्यूं किया एक बार भी खयाल नहीं कि अंजली तुम्हें छोड़ कर क्यूं गई बस तुमने पीना शुरू कर दिया और लड़कों के साथ घूमना फिरना भी मैंने यह रिंग तुम्हें कितनी प्यार से दी थी और तुमने उसे निकाल कर फेग दिया आज पहली बार मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने तुमसे प्यार क्यूं किया और अब मैं हमेशा के लिए छोड़कर जा रही हूँ प्लीज एक बार मेरी बात तो सुन लो अब मैं जाकर उसी लड़की से शादी करूंगी जिब मेरे डाड मेरे लिए चुनेंगे I hate you, goodbye अ किससल मेरे दुए इना हूँ अ आंए, बा किससल मेरे लर गएब ज़े मेरे खिचू आपी, आपी, आप आप, आप् भयख भ१ ह Ladyilly, Ole Li plingे भ१ भ१ नव ? कर दो अपर दो पोई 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 पिस को मैं। वै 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 पोई झाव कर दो छैया उतना इचिए ठाया जातना ऐसे हां झावा जातना झातना झावा मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं आधत्या, I will kill you, I will kill you, you cheetah! अलो यारा! तुम लोग यांपर कैसे? तु हमें बीच सडक में छोड़ के गया, तुझे क्या लगा हमें कोई नहीं पूछने वाला? क्या? दिमाग पे जादा जोर मत डाल, पुलिस हमें यहां लाईए रुप जाओ, रुप जाओ सैर, देसी घी की मिठाई लाए हो ना? मिठाई बाद में खाना पहले शेर सुन, खुशी ऐसी की मन में न समाए, चलो इसी बाद पर पहले कुछ मीठा हो जाए बड़ा मुखोल लड़ू बड़ा है सर, बात किया है? मुझे प्रमोशन मिला है, मैं ACP बन गया हूँ कॉंग्राचुलेशन सर थैंक्यू राजा तुम सब नहीं होते तो ये प्रमोशन कैसे होता तुम भी मुझ खोलो राजा हाथ खोलो ना सर, ताकि हम अपने हाथों से आपका मुझ मीठा कर सके हाथ खोल दू, तुम्हें पकड़ा तब जाकर तुम्हें इंस्पेक्टर से ACP बना हूँ कुछ भी, ड्रिंक अंड्राइव के केस से आपको प्रमोशन मिल जाएगी हाँ सिर्फ ड्रिंक अंड्राइव बोल के प्रमोशन का अपमान मत करो, बहुत बड़ा केस फाइल किया है बड़ा केस? क्या बात है सर, अगर आज बड़ा नहीं तो कुछ भी नहीं गौडजिला अगर दो फिट की छिपकली होता, तो क्या इतना बड़ा हिट होता? यानि मैंने जो कहा वो करेक्ट है ना? परफेक्ट सेर आच्छिली बात यह है कि तुम रियल एस्टेट कंपनी में वाइस प्रेशिडेंट हो अब वाइस प्रेशिडेंट को वाइस प्रेशिडेंट बोला, तो उसमें क्या बड़ा बोला? अगर बोला कि तुम आलकाइदा के टेररिस्ट हो तो बात बनेगी ना सार सर्शन मैं टेरिस्ट नहीं हो सर प्लीज मुझे जानेदेः सर्ट मैंने कुछ नहीं किया नेक्स्ट तुम जेब कत्रे हो ना अब अगर यही बोला तो उसमें कुछ बड़ा बोला क्या लेकिन अगर तुम नेवी आर्मी के सीक्रिट डॉक्यूमेंट्स चुरा कर टेररिस को सप्लाइ करते हो ये बोला तो बड़ी बात होगी ना अरे बड़े बोल बड़े अनमोल जस्ट इमैजिन अब इसे कहां सेट करूँ ये जंगल के किसी जंगली जानवर जैसा लगता है इसको पर्मनेंट केस में अंदर डालता हो सर मैंने पहली आपकी इतनी तारीफ कर दी अगर मैं जंगली जानवर होता तो मेरा क्रिमिनल रिकॉर्ड कैसे हो सकता है सर क्यों नहीं हो सकता राजा इंडिया में टाइगर्स की गिंती कम होती जा रही है और वो तुम्हारी वज़े से मेरी वज़े से? बता हीरन और लोमडी का शिकार कौन करता है आज कोट में बॉलिवुड स्टार्स पर केस चलते हैं तेरी वज़े मैंने कुछ नहीं किया चंदन की तशकरी, हाथी दान की चोरी, मर्डर, स्मगलिंग, इधर का माल उधर करना यही नहीं टाड़ा फाड़ा और नाड़ा तुम पर सारे केस चलने चाहिए ओ माइ गॉड, मुझे उस गुना की सजा मिल रही है जो मैंने किया ही नहीं कुछ करोबर ना मुझे फासी पे लड़ा देंगे अबे ऐसे केस में सिर्फ दस साल की जेल होती है फासी नहीं लगती भाई ये तो बता रेप के केस में फासी होती है क्या यह तो मैं तुझे लड़का हूँगा, सीधा हूँगा यह रेप का एडिया मस्त है लेकिन रेप का शिकार होगा कौन सर कंप्लेंट लिखिए कि मेरा रेप हुआ है अटेंप्टू मर्डर भी लिख लीजेगा यह लड़की कौन है आई लव यू लेडी राजा यह अधित्य एक नंबर का चीटर है मासूम लड़कियों के साथ खेलना इसका पुर्राना शौक है सर यह लड़की कौन है मैंने इसे आज तक कभी नहीं देखा आपने देखा ना सर हम एक ही अपार्टमेंट में रहते हैं एक ही अपार्टमेंट में? इसने मेरी फीलिंग्स का भी मजाक उड़ाया और मुझे अपने प्यार के चक्कर में फसा कर उल्लू बनाया मैं तो सीरियस हो गई लेकिन इसने मुझे इग्णोर किया पहले मुझे I love you कहते कहते इसकी जबान थकती नहीं थी और आज मुझे देखता तक नहीं है मैं साधित्य को कभी माफ नहीं करूँगी है है तुम इतने टाइन से चाकू लेकर यारा के बारा बजाना जाती थी अरे तुने इस लड़की को पहले कभी देखा है गया मैंने कहा था ना कोई तो है वहाँ पर इस लड़की को छोड़ दो कंप्लेंड लिख लो और जाने तो इसे सर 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 क्लीज हमें जाने दीजे मैडम कंप्लेंड लिखवाना मत भूलना प्रेस बीट पे इसे सही सलामत मत जाना बॉड़ी पर जप्व और खून के निशान होने चाहिए एसा केस करना कि 10-15 साल जेल में सरे अवे साइको काहिए कि कौन है तुम वाट एन आइडिया ए कॉंस्टिबल्स कमान इन सब को अंदर डालो और प्रेस कॉंफरेंस बुलवाओ काहे कॉद्ध एक चुकर या अफ़र की पूरिया कौन है रहे यारा अपनी ये सिचुएशन देखकर मुझे कहावत याद आ रही है आसमान से टफके और जेल में अटके कि अच्छाइब रही है सुन यार अंजली की याद आ रही है हम उसको बोल जा यार अब तब तो उसकी शादी हो गई होगी किस्मत के आगे किसी के नहीं चलते क्या किस्मत वे अगर तुने उस दिन वो लेटर बतला नहीं होता तो अपना यार अंजली के साथ में हनीओन मना रहा होता मेरी जिन्दगी वर्बार कर दिया मुझा ही प्रवचन दे रहा अब भी बताता हूं तुझे क्या शोर चरबत चल रहा है इधर आओ सर तु तो चोल रहे ना तुझे तो यह लोग खोलना आता ही होगा खोल तो लेता यार पर फिलाल अपने हाथ में कोई पिन या ऐसी कोई किसका बजा वो क्या है अफराद अफरी में फोन काई गिरना चाहे इसलिए मैंने उसे अपने पर्सनल लॉकर में रख दिया था निकालता हूं यह लो तो ही उटा तो ही उटा हाँ ठीक है ओके कौन बोल रहा है तेरी मां साथू अबे मंत्र बोला तो तू गाया तो काम की बात बोल रहा हूं अंजली चाहिए क्या अंजली को मैंने किड्नैप कर लिया है क्या चाहिए तुझे तेरे पास जो मेरी फैन है वो चाहिए मैं कैसे मान लू अंजली तेरे पास है तू नाम का सादू असली नहीं अबे मैं असली सादू हूं तुझे जादू कर करके बताओं क्या एक मिनिट है कि वाग कर हेलो अधित्य बोल रहे हूं यह तो पदमा है यार हां सही का मैं अंजली हूं इन लोगों को पदमा नाम की लड़की की तलाश है इसलिए मुझे पकड़के अपने साथ ले आये मैं कब से कह रही हूं कि मैं अंजली हूं फिर भी क्या हूंआ यह तो सुन ले अगर तुने कमला को मेरे हवाले नहीं किया तो फिर इसे माल डालूंगा घंटो करना उसके साथ कर ले भाड में जा क्या नो रिस्पेक्ट हां वाही के रिस्पेक्ट नहीं करी पद्मा को अगर साच में मार डाला तो बिना वज्जे के वो कभी किसी को नहीं माता वैसे यह है कौन बात में बताऊंगी मुझे वो नंबर दो जल्दी पुलिस मैं अंजली नहीं हूं प्लीज मुझे जाने दो छोड़ देश को कमला को पगड़ने के लिए नया प्लान बनाना पड़ेगा अगर यह अंजली नहीं है तो इसने पहले क्यूं बोला यह अंजली है कुछ और भी तो बोल सकती थी आधिते से बात करने के बाद अचाना कि अगर भाई यहां से जूटने के लिए पकड़ उसको अलिया उसे लिया इतर तो फिर येडे ने तुसे फोन पर क्या का यही कि मैं बोलूँ कि मैं अनजली नहीं हूं मतलब तू अंजली है नहीं हूं गधे गधी रिस्पेक्ट कर सॉरी सर अंजली नहीं हो तो यह पहले ब इस इनू भाईया यह कौन है हमारी मस्ती कंपनी के ओनर कौंसी कंपनी कंपनी जो देती है कंपनी के रेक्टर ढ़े लग रहा है इसको तुम लोग खर जा पामी दो खुप चे मैं पोन को साइलेंट पे डालना वाइब्रेशन मोड पे दन बदन डिस्को करने लगता है अब डांस क्या कर रहा है फोन उठा अलो मामा बता तो तेरी गर्ल्फरेंट को छोड़ू मोड़ू या फिर तोड़ू अपने काम में राइका तेल डाल के सुले कल मेरी गर्फरेंट क क्यों रहा हो कि जैसे कि उस लेटर की वज़ए से कटकाने वाव बॉले को मारा मेरी यह गल्ति के वज़ए से मुझे मार रहा है क्या अलो हरे हीरा सुन तो मेरी बात सुखागरात आज नहीं कर होगी मजे से होगी ठेका ना अरे बाबरे मैं टो तेरी धमकी से डर गया अब तुझे गटनाप किया और फिर तुझे भगाने की कोशिश की सही पकड़ाना है हमारा ब्रेक अप हो चुका है अबे ओए मेरे साथ ना साधा नो टंके मात करना तु तु रुक मैं अभी तेरी ना उसाधित्या के साथ डरेक्ट बात कराता हूं तू उसके भेजे में सारा माम शुरत लड़की है चीची ब्रेक अप के एकदम बाद उसने ये सब शुरू कर दिया उसको फोन लगाओ चलो जल्दी अधित्या तुम जाना नहीं चाते मेरे साथ क्या हुआ पद्दू ओ डफर वो लड़की तुम्हारे पास है क्या क्या तुम कमला की बात कर रही हो कमला ये तुम कितनी लड़कियों को जानते हो कमला को मिला के तीन क्या कहा एक साथ तीन लड़कियों को डेट कर रहे हो ए दिमाग तो ठीक है, मुफ्त की पीके बैड़ी है, क्या अंजली की तरह बात क्यू कर रही है, और तुम भी आदित्य की तरह कहां बात कर रहे हो, अरे अंजली बनने का नाटक मत कर फस जाएगी, डफर, अंजली का नाम सुनते ही आग बबूला हो जाते हो, अरे बोला ना, उ अरे अंजली की कीमत, क्या करोड़ चाहिए, अरे फोन मुझे दे, अब तेरा असली चेहरा सामने आई गे, अंगल, छी, खबरदार जो मुझे अंकल कहा, अंजली को किटनाप करके कहा ले गया है, किटनाप? नातक मत कर, अभी अभी तुने पैसे मांगे, और अब भोला बन रहा है, किटनाप, सादा मासों मत बन, अरे बेटा, जैडी, मनू, सुन, इनको लगता है कि हमने इनकी बेटी को किटनाप किया है, अंजली को लेकरा, मैं तरी उससे शादी करा दूँगा, अब आप वहाँ केसे पोचे, यह मुझे सडक से उठा कर यहां ले आए, धुलाई भी बहुत की, डैडी, है, अगर तुने चुप-चाप मेरी बेटी को मुझे नहीं सौपा, तो तेरे बाप को मां डालूगा, और अगर अंजली को लोटा देगा, तो फिरोती के पैसे भी दे दूगा, यह मेरा शेर अदित्य है, डैडी, आप बिलकुल सिक्रमत कीजिए, मैं आपको लेने आ रहा हूँ, तेरा बिटा नहीं बचेगा, बचेगा अभी कैसे, तेरा दामाद जो बनेगा, मनु का किदनाप हुआ है, डैडी को तो कुछ नहीं करेगा, लेकिन अंजली, समझ में न पीछे पड़ा था, वो और उसके लोग अंजली को उठा के अपने साथ उसके अड़े पर चले गए, आदी, क्या सोच रहे हो, डैडी को छुडाने के लिए, अंजली को पापा के हावाले करना होगा, अंजली को छुडाने के लिए, पदमा की कुर्बानी देनी होगी, तुम्हे मार डालेगा, कमला, तुम्हार जाओंगी, डैडी के लिए मरने को तैयार हो, तुम मेरे लिए जान दे सकते हो, हाँ, क्यो नहीं, हाँ, बोल, सुनो ना, गुरू, भाई, डार्लिंग, अबे कोई एक बोल, भाई, आपने जिस लड़की को किटनाप किया हो, मेरी गल्फरिंड है, प्लीज उसे कुछ मत करना, पर तुने ही तो का कि वो अंजली नहीं है, पर वो अंजली है, क्या कन्फूजन है यार, उसने भोला कि उसका नम पद्मा है, पद्मा, ओ शिट, यह किसको फोन लगा दिया, कमला को इधर लेकर आएगा कि नहीं, कमला चाहिए, भेक मैं नहीं दूँगा, निकारी, इतने सारे नंबर्स जमाऊ गाई के गन्फ्यूज हो गया हूं, यह यह देखो, कमबकरन की भ्यान, ल गड़ी-गड़ी ड्रामा करती है, तेरी फ्रेंड पद्मा अब तक यहां पर नहीं आई है, तो क्या हुआ, तू भी तो पद्मा से कुछ काम नहीं, गलट टाइम पे नेटवर्क लग गया, यह लड़का फिल से क्यूफोन करा है, हलो, दादा, भाया, गुरू, डानलिंग हे, बोटल में उतर रहा है छोकरा, सुहागराथ कैंसल, ठांक्स दादा, क्या रहे, बात क्या जल्दी बोल, मुखोल, जिस लड़की को आपने किड्नाप के, वो मेरी गल्फरिंड ही है, ते, मैं अब तक क्या फ्रेंज में बोल रहा था, पहले मुझे लगा कि आप टाइम क्या हुआ दादा, आपकी गाड़ी में ब्रेक यो लग गया, वो आज बहुत थका हुआ हूँ न, बहुत ज़्यादा काम कर लिया है मैंने, उबर से खाना भी नहीं खाया, उस चाहिल का फिर से फोन आ रहा है, उठाओ क्या, हलो, दादा, भाया, गुरू, चेले ज्यादा रिष्टा मत बना, फोन उठाते ही बोत प्यार से बात करता है, उसके बाद सटक जाती है तेरी, पहले क्या पागल खाने में था तू, भाई, भाई, सौरी भाई, तो अब मान क्यों नहीं जाता कि वो तेरी गर्फ्रेंड है, ने, वो नहीं है भाई, तेरे दिमाग का इला करके बताओंगा कि हम दो कहा पर मिलने वाले है, हे, हे, मेरे अंदर का सेर्क जाक गया, तुझे जोड़ दोगा, तो मेरा क्या होगा, प्लीज मुझे जाने तो, दादा, प्रोग्रम शुरू करूना, प्लीज बाई, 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 बोलके मेरे कान पुरी तरब पक लुखा? प्यार से बोला, देख तुझे तेरी पदमा तो मिल जाएगी, लेकिन अगर अंजली के शरीद पर हरोज भी आई तो तुझे नोच के फार दूगा, जिसको जो चाहिए वो सब मिल जाए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, कैसे बचाओगे सब को? बचाओगा, बचाके ही रहूँगा, मैं तुम्हें पदमा, ढटी, अंजली किसी को कुछ नहीं होने दूँगा, क्या हुआ, पर मुझे को न बचाएगा, तुझे क्या हो गया? लेकिन बात क्या है आदी पी लिया था मुझे आस्पिडल ले चला सब्सक्राइब और क्यों रिया पहले से पहले से प्लीज खोलिए अरे खोलो सोच क्या रहे हो खोलो खोलो आदी तुम्हें कावा कौन सा पॉईजन पिया रेडी का पॉईजन क्या बोल रहे हो अच्छा वो पॉईजन था पर डैडी ने कहा था हां कहा था तो क्या उन्होंने जूट कहा था सच कहा था इस लड़के ने पॉईजन खा लिया अरे वो आदी के लिए पॉईजन नहीं है अरे पर एक इंसान के लिए पॉईजन दूसरे इंसान के लिए पॉ वोईजन नहीं लिया नहीं सर चलो मेरी जान चूटी अब चलो अंदर सर एक बार बहार गया है तो आप इस अंदर जाने का दिल नहीं कर रहा है दिमाग खराब हो गया क्या उतना है जितना आपका नकली मेक अप सर टॉप कॉलिटी मेक अप है और इजनलेटी होती तो मदा थ चोट नकली है तो मेक अप डुपलिकेट नहीं तो क्या ओरिजनल होगा अम है ना अभी डुपलिकेट को ओरिजनल बना देते हैं आए उन्हें जाने दीज़े सर ऐसी धुलाई हुई है आपके चेरे का मेक अप वैसे का वैसे ही अभे ए नकल के ओरिजनल खून है क्या है मेरे खुई हुई कार का कुछ पता चला क्या रेकावरी वहीकल के बारे में पीछे राके पूछो कि तुम्हें इस कार को छुने नहीं दूँगा यह मेरी नहीं कविता की कार है अरे क्यूं पताया उसे यलो अरे रुपजा काफी टाइप सेटिक कर रहा हूं कविता के साथ में गाड़ी ले जागे तो मेरी सेटिक में कर जाएगी अरे रुपजा रुपजा मेरी सेटिक मत बिगाड रहे हैं ओए बहरे पटान मतले मेरी जान कार लेकर वो लोग कहां गये हैं एक्चुली उकर मेरी है सर तो पुलिस स्टेशन से भागने में उन मुझरिमों की मदद तूने की है क्या है जलो बॉइस उठाओ इसे और मारना शुरू करो हाई कमला दीदी आ गए देख चलो रहे तुम सिब ठीक हो ना आप उन लोग ठीक है आपको देखा तो दिल को चैन और मन को करार आ गया साधू को आपका पता नहीं चलने देगे दीदी दी- अबे तू यहां बिर क्या कर रहे अबैगा है अबै शानएं तू इदर के इसे कमला इसके पापा की गल्फर्रेंड है इसके- किसके इसके पापा की iç। फिर तो सही जगे पे हात मा रहा है यह कमला और साधू के बीच पैंचिन किया है लफडा दीदी के पापा देवराज और साधू में ठाझाँ को लगा कि बोंभलास्ट में डेवराज भाई के साथ कमला भी मर गईए लेकिन कमला दीदी को जिन्दा देखने के बाद साधू को यह लगता है कि वो उससे बदला लेने के लिए है वाट दा हेल मैंने तुम पर भरोसा किया कि तुम आधित्य का गेम ओवर करोगे लेकिन वो आधित्य है तुमें ही ठेंगा दिखा कर भाग गया नॉर्मली हमारी चंगुल से क्रिमिनल्स जेल तोड़के भागते हैं लेकिन एक बेकसूर लड़का चूरण देके भाग गया ये मेरे करियर में पहली बार हुआ है इंपॉसिबल कमला को सौपे बिना पदमा को कैसे बचाओगे हाँ पदमा को सौपे बिना अंजली को कैसे बचाओगे मैं अपने खास दोस्तों को बुलाता हूँ, रमेश तु भी अपने दोस्तों को बुला ले चार मिनार से लेकर चोर बजार तक सारे जोलर, टपोरी, मवाली, गुंडे, बदमाशों को फोन लगा और जोती लक्ष्मी जनतावार आने को बोल क्या बाद है भाई, किसी की शादी है क्या शादी नहीं है बे, उससे भी बड़ा जोले, सबको उधर आने के लिए बोल हलो जॉन, येस माइ फ्रेंड आज स्वैम इश्वर चाहते हैं कि हम हमारे दोस्त अदित्य की मदद करें इश्वर तुम्हारी मदद करें आप सारे भाईयों को जमा करो, ट्रक में भरो, बिना वग गवाये जोती लक्ष्मी जनता बार में मिलो शूर स्टीव, जीजस हमारे साथ है, अब हमें जीतने से कोई नहीं रोक सकता एमन गॉड ब्लेस यू माई संद सुन मेरे भाई, कहां है तू? अपनी पूरी चोर गैंग को लेकर जोती लक्ष्मी जनता बार में आना, मुझे कुछ काम है सुनो, सुनो, ब्रेकिंग न्यूज वो साब, जोती लक्ष्मी जनता बार में जा रहे हैं हमें पक की खबर मिली है, जल्दी से अपना गेटप बदलो और तयार हो जाओ उसके आदमी लोगों ने मेरे को धोया, माफ करना सर, मैंने उनको बोला था कि पत्मा आप थे रहे है, उसकी टेंशन मतले, तू बस ये बता कि वो पत्मा से चाहता क्या है ये तो मेरे को भी नहीं पता है साब, एक टाइप में दोनों लेला मजनू थे, पर आप वो लेला को लुड़काने को देख रहा है हाँ, हेलो सुन आदी, जल्दी जोती लक्षमी जंताबार में आजा जंताबार? कैस लिए? अरे आना अब पता चल जाएगा आदे ये सब क्या है स्टीव? ये सारे अपने दोस्ते हैं डाटी, अंजली, पद्मा सब को बचाने के लिए इस सारे दोस्त कह के मदद करेंगे मुझा पता था, चिंपैंजी जैसा मू बना के मेरा गदा बोज बढ़ाएगा माई डियर वारियर्स रामनेन सागर की रमायन में हम सब ने देखा था कि भगवान रामने बानर सेना की मदद से सीता बईया को बचाये था पर वो लड़ाई सच्चाई के लिए थी लेकिन ये सेना मुझे नहीं जानती ये तक नहीं जानती के यहाँ पर बुलाए क्योंकि है पर तुम सबने सच्ची दोस्ती का सुबूत दिया है सलाम है तुम सबको इसलिए तुम सबके एंटेटेन्मेंट की जिम्मेदारी मेरी है चिल बियर पीयो और खुब धमाल करो पीयो और जीयो एंट जॉइ सारी भाई मुवत की दारू और पडोजी की जोरू किसी को अजम नहीं होती आपने जारी सेना सो गही है मैं कोई राम नहीं हूँ जो इस सेना के लिए तीर कमान लेकर यूदि के लिए जाओंगा अपनी हालत देखी है ना अब तो उन्हें बचाने के लिए सॉलिड प्लान बनाना ही पड़ेगा बनाओगे तो बताओगी भी ना वही तो बता रहा हूँ बस खौर से सुनो तुम सब को रॉक हाइट सेरिया पता है ना सब को वहीं बुलाएंगे प्लान के लिए एकदम धासू जगा है हम सबसे पहले साधू को फोन करके पदमा को ठीक ग्यारा बजे रॉक हाइट रोड नमबर वन पर लाने के लिए कहेंगे एक हाथ हम पदमा लेंगे और दूसरे हाथ उनको कमला सॉपेंगे जैसे ही कमडा साधू के पहुचेगी कमडा के आदमी साधू पर अटेक करेंगे उसके बाद हम फोन करेंगे नरसीमा को ठीक साड़े ग्यारा बजे उससे लेन नमबर पर गुलाएंगे कमला और तो नुझा करोके और इस तरह हम पदम्त अऄली दोनों को बचा लिगए उनको उनकी बेटी दूँगा और अपने डेड़ी को अपने साथ ले जाओंगा तो अंजली के बाप को ठीक 12 बजे रोट नमबर 3 पर बुला लेना तो अपनी अंजली को जाने देगा? कुछ लव स्टोरी सिर्फ यादे बन जाती हैं, जिंदेगे नहीं बन पाती भाईया पहले कैसे चटपटा चकना था, अब नरम पापड हो गया 11 के चहरे पे खुशी लाने के लिए हम क्या करें? हमें अभी इसे वक्त इस प्लान पर अमल करना होगा बोल राजू, जल्दी बता प्लान क्या है? भाई ने किसको फोन लगाने को बोला जल्दी बता सबसे पहले उस मदन मोन के बच्चे को कॉल लगा तू मदन मोन? यहां तो इतने सारे फोन नंबर है किसको लगा हूँ? पीछे से तीसरा नंबर उसका ही है हलो? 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 क्यों बे? तमीज से बात करनी नहीं आती है यह तमीज को तो मैं कमीज की तरफ हाड़ देता हूँ छुपचाब रात के साड़े ग्यारा बजे रॉक हाइड रोड नंबर एक पर डैडी को लेकर आ डैडी को वहाँ छोड़कर अपनी बेटी को लेकर वटक ले यह प्लान उसने बनाया है ना? हाँ बिल्कुल तो उसने प्लान बनाया और अपन ने तरको बताया मैं जानता हूँ तो बाप बेटी एक नमर के फ्रॉड हो जब तेरे को सब बात बताया तो दिमाग की दाई क्यों गर रेला है चिलना बन करो साड़े 11 बजе आजा कर दिया ए नेक्स कोन है? साधू हलो साधू बोल रहाओ यादव राचपल यादव को छोड़ र मेश यादव बोल रहाओ तेरा बाप ए किसको बोला वे आपुन इजग से बात कर ना तो तू भी इजग से बात कर तुने कॉल क्यों किया ये बता रात को बारा बज़े लड़की को अप उनके हवा लेकर रॉक हाइट्स रोड नमबर तीन लड़की दे और कमला ले जा प्लान किसका? प्लान तो भाई ने बनाया लेकिन डिलीवर करा रहा रमेश या दो आ अगला कोने हो गया कन्फूजन शुरू इस बेवडे रमेश ने आदी के अच्छे खासे प्लान किया ऐसी पुंगी बजाई कि प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई बलकि राई का पहाड बन गई जिस सादू को आदी ने ग्यारा बजे बुलाया था उसको यादव ने बारा बजे आने को कहा नरसिमा को आदी ने साड़े ग्यारा बजे बुलाया था जबकि टली टुन यादव ने उसको ग्यारा बजे बुलाया और आखिर में अंजली के पापाजी मदन को आदी ने बारा बज़े बुलाया था, उसको रमेश यादव ने अब साड़े ग्यारा बज़े आने के लिगा है एक मेंट यार, तेरी हालत ऐसी है के दारू को भी तुझे देखके नशाचर जाए, क्लाइमेक्स का ताइम है और इंसको कन्फ्यूज मत कर, मैं फोन करता हूँ लास्ट डायल मतलब नर्सीमा का फोन, ठीक है हलो, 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 हलो सर, मैं प्लाणिंग इंचाज बोर रहा हूँ, प्लाइन में थोड़ा चेंज है, आधा गंटा आगे, मतलब साड़े ग्यारा बज़े पहुच्ट है, ठीक है हे, दस-दस मिनिट में फोन कर क्या हादा अगंड़ा आके पड़ेगा क्या कॉट दिया तेरी तो उसके बाद मदन महन होगा बाकरे सौरी अंकल, बक्वास कम काम जाना बक्वास? मैं बक्वास करता हूँ प्लान में चेंज है, डैड़ी को ठीक, बारा बज़े लेकर आ जाना डैड़ी? अबेवे, किसका डैड़ी? जो आपके पास है ये गदा? डैड़ी को गाली नहीं रेते है डैड़ी का गला सूख रहोगा, जल्दी से थंडी वियर पिला जो ये जरूर सादू होगा हेलो ? हलो ! हलो सादू ? सादू ? क्या बख रहा है, मेरे साथ गेम खेल रहा है, सार, आप सेम जगह पर 11 बजे पहुच जा नहीं? पहले तूने साधे 11 बजे आने कली कहाँ, अब तो 11 बजे आने को बोल रहा है यहां कोई टाइम पास्टर रहा है क्या? नहीं सर, हमारे पास्ट टाइम नहीं है जो पास्कर है तु भागल हो गया क्या? है, हलो, फोन कार दिया इस को बोलते है प्लाइनिंग? करेक्टिया है ना मैं प्लाइनिंग इंचाज हूँ, मेरा प्लाइन गड़बढ़नी होता एक बात काऊं, यह फोन लास्ट डायल नंबर फर्स्ट बताता है और फर्स्ट डायल नंबर को लास्ट बताता है चक कर ले ना दू वी मा, मुझे लगा था लास्ट वाला फर्स्ट है यह आनि तो ने अदित्या के प्लाइन का भाजी बाला कर दिया यह आदित्या आ गया, बाद में बात करते हैं, बाद में, ओके रमिश यादव ने तो अदि के प्लाइन का सिर्फ बैंड बजाया था स्टीव ने तो पूरा और्किस्ट्रा बजा डाला यानि साधू को आदी ने ग्यारा बजे बुलाया, यादव ने बारा बजे आने को कहा और अब स्टीव ने साड़े ग्यारा बजे आने को कहा नरसिमा ने आदी को साड़े ग्यारा बजे बुलाया था, यादव ने ग्यारा बजे और अब स्टीव ने बारा बजे इस बात से नर्सिम्मा कन्फ्यूज हो गया कि उसे कहा जाना है और कितरे बजे जाना है लास्ट बट नाट दे लीस्ट अंजली के पपा जिसे आधी ने बारा बजे बुलाया रमेश यादव ने साले ग्यारा उसे अब स्टीव में ग्यारा बजे रॉक हाइट्स पर आने के लिए फोन कर दिया था हो गया कन्फ्यूजन शुरू कुछश कर लेंगी टेंशन थेजर तमटे रहे है किसी ने मेरे फोन देखा यार अरे यह क्या है यार तुने तो कुछ लिखा ही नहीं है वो मैंना यह हूँ तो अंगुटा चाहब है कहां भज गया सौरी भाई लोचा तो हो गया लेकर नोग मत सोचो मैं देखता हूं क्या करना है ड्हां आप है यह एक अवे यह हमारे साथ गयम खेल रहा है तेरे पेटे ने पहले मुझे बारा बज़े मेरा दिमाग खराब हो रहा है वह सामने आया तो मैं गोली चला दूंगा मेरी बास सुन इस बुढ़े को उसके हवाली कर दे और मेरी बेटी को लेके आप ठीक वे अगा कोई गड़बड हुई ना तो इन बाद बेटे को ठोक दूंगा यह अधी शाणा है अगर यह शाणा है तो मैं देड़ साना हूँ धाई किलो का तो मेरा से बाया हाथ है और मेरा मोटा दिवाग पौने तीन किलो का है एक आइडिया है तो उसके बता है कही टाइम से पहले ही जगब पहुंच आते है ए इतने कपड़े तो लड़कियां भी नहीं बदलती जितना यह आदित्य टा इसी के साथ शुरू हुआ अदला बदली यानि एक हाथ दो एक हाथ लोग का सिलसिला साधू के आदमी बुरका पैना कर पदमा को अपने साथ ला रहे थे अंजली के पापा मदन के आदमी आदी के डैडी को बुरका पैना कर रॉक हाइड्स की तरफ निकल रहे थे वही नर सिम्मा अपने साथ बुर्का पैना कर अंजली को ला रहा था तीनों के साथ अलग-अलग इंसान थे लेकिन सब की मंजिल एक थी यानि रॉक हाइज अब ये कहां से टपक पड़ी दिमाग का भजिया करती रहती है यार पता नहीं इसके साथ क्या कनेक्शन है मेरा अब क्या करें प्लान को चेंज करना पड़ेगा नमस्ते सर या किसी को आने मत दो कुट्टे को भी आने नहीं दूंगा सर आज की रात का इंतिजाम हो गया वाव क्या बंदो बस्त किया है गाड़ी में सुहाग रात नौटी इस पलका मैं कई जन्मों से इंदजार कर रहा था खबराओ मत तुम रेज जीतोगे बेबी अब कवीता तुम्हारी है तुम इससे पढ़ो गाओ या गुन गुनाओ मैं तो इसे देल में बसा के रखोंगा अब इस रस्सी से और टाइट करूँ ना बेवी अधिया गाड़ी कि गाड़ी रोको है रोक में अधित्या आजा अधित्या की जगए उजड़ा चमन क्यों आया अप उन भी बॉस के बिना आये है ना वैसे यह आ गया अधित्या उसको भेज लल्लू समझाए क्या पहले तुम भेज पंच-पंचे कुट्ड़ा गति करना हो पहले तुम क्या रहे खुद्पर तार्शन समझ रहा था ना कमान ना बेबे जरा मुझ खोड़ो शटर बंद सुनो मैं इसको भेजता हूं तुम उसको भेज रहे हां ठीक है बेज़ो रहे चल जा समझ की आदमी पदमा को लोटा कर कमला को लेने आये थे जबकि मदन के लोग आदी के पापा को लोटा कर अंजली को साथ लेने आये थे हुआ क्या अब सादू के आद्मियों के पास कविता थी और मदन के लोगों के पास पदमा यह जा उसको लेकर आ चलो गारी में पड़े गारी निकाल है उस तरफ जाने लिए और आदी के पापा आईला वो तो कपूर की ग पूल जाल है जल्दी भाग और उसको पकार जानी वंदी है चल चल बैठ अंग गुंडे यहां से निकल लिए बेटा कपूर अब अपना नाइट शोर शुरू करो आज तो जलसा है मेरी जान तुमारे अंदर के हवस बाहरा रही है और आने दो आने दो उसे मेरी जान अरे जान मुझे एक प्यारा सा किस दे देरे किस बागा था यह तो मार के चली गई का जा रही है तू आज तो बच गया रहे इस चर्की से अलो सादु भाई आपने उंको लड़की मिल गए आ रहा हूं मैं उसका गेम ओवर करने अब कले जी को ठंड़क मिलेगी मैं कविता हूं कपूर कहां है और तुम लग मुझे कहां लेजा रहे हो अधित्या के लिए काम करता है आधित्या कपूर का जूनियर है कपूर आधित्या का बॉस है आधित्या के लिए जल्दी पता कहा है तू बड़ावला जोलो गया भाई यह लड़की कमला नहीं कोई कविता है अभी तक कोन है अपने को क्या पता लगता है साधित्या की कोई बड़ी गैंग है अपने उसको कम आका अभी पता चलाया कि उसका कपूर नाम का एक बॉस है कंपला की बात करो और तू कभीता की माला जप रहा है तेड़ शाना बन रहा है बा नहीं सकता भाई अपने भेजे में कुछ गुश्च नहीं रहा है आप ठेरो आपन कंपला को लेकर आता है उसके बाद आपको फोन घुमाता है हां अलो जाजा मैं बेबिय को ला रहा हूं तो कहा है पता मैं वहीं आता हूँ अंजली को कुछ नहीं होना चाहिए तुम कोनो पदमा कस्टमर्स मुझे रात की रामी बोषे तुम कोनो आदेते किधर है उसी दर तुझे हमारे हवाले किया है उसने कहा था कि वह मुझे लेने तुम आदेटी की लवर हो, उसकी पार्ट टाइम गल्फरेंड हू, उसकी तो पहले जाही अंजली नाम की गल्फरेंड है तुम आंजली कौ जानती हो तुम भी उसे जानते हो गाड़ी रूको प्लीस मुझे जाने दो, मेरा आदिन से मेरे बना, पलीस प्लीज यह लड़की अंजली नहीं है, पदमा है, कहती है आधिती की पार्टाइम लवर है, मैं जानता था, ऐसा ही होगा, वो लड़का एक नमबर का चालू है, लड़कियां तो सिर्फ उसके लिए टाइम पास है, अंजली को मैंने कितनी बार समझाया, पर वो मेरी एक नही नहीं छड़ूँगा, चलो, आजा आजा बार ने कल, तो यह वो गंजा अधित्या है, क्या पता, हमारे पास वो लड़की है, जो तुम लोग को चाहिए, हमें जो पादमा चाहिए, वो तुम लोगों के पास है, और वाँ, पादमा है उनके पास, भाई हमारे पास पदमा क हमारे पास है, कमला एना उदार, आ है न, क्या तादा, यह कमला थोड़ी है, यह लड़की तो अजली है, चुप फटे ओवे धुल, यह तो हम जानते हैं, कि यह कमला नहीं अंजली है, उन्हें थोड़ी पता है, इसकी मतलि में पत्लों मिलेगी, कमला यहां से वहां पर करे चलो कि अला कि सेट जी पत्नों मिल गई टेंटेल है यह को ने रहे यह क्या हो रहे एक मुसी बचाती दूसरी आ जाती है जेट जी उस लॉंडे ने हमको मामू बनाया लेकिन आप डेंशन मत लो अब नुरुष नर्वाली को आपके पास लेकर आएगा कौन किसको लेने आया था और किसको लेकर जा रहा है कुछ लोग तो भरे आता आए लेकिन अब खाली हाथ है मिस्स हो गई दादा अब क्या करेंगे यह सब तेरी मज़ा से हुआ थोड़ा पतला होता तो उसे पकड़ लेता ना बड़े बड़े भाई चोकर बन गए हैं भाई नहीं बाई सकुप बाई बन गए हैं उसने भले मुझे मारा पर यह उसके रोमैंस का स्टाइल है वाइफ का फोन बबरे इसका फोन अभी क्यों आया होगा अब क्या करें हो किदर गई अठाड़ा पाड़ा मिलेगी जाड़ा पाड़ा अथ चलो ने पाड़ा ने आपके आपके नहीं बच्छकता यह यह कुंसा मोडल है पुष्ट मेरा पेटा पूलता है गदा तो तू है अरे पद्मा के जोल में जरूर इसका भी कुछ लेना देना है अपको कासी पता है तो इसने बुर्खा पाशिट जोग ले पेना है शुटर डाउन हाई यह तो कोई दूसरी लड़्गी है अब तू पाने रहे है बात करने ते मेरे को अलो साधू आए कमला मिल गई ना कोई और ही लड़्गी मिल गई तो बस यह बता मैं बहां आओ या फिर नहीं नहीं अभी मताओ कमला मिल जाए फिर फोन घुमाता हूँ हाँ मिल गई कविता इस पेधिंग बेबी एंटिना पर बार बार मारों के तो क्या दक्षत को कर रहे हो मैं जब कार मेरे साथ उर्मांस कर रहा था तो तुम इसी तरह से मार कर भाग गई ती यू चीट मुझे गुंडो ने किडनाप किया था तब तुम कहा थे तुम तो मुझे छोड़ किसी और के साथ रुमांस कर रहे थे ना जिसने मुझे मारा फिर मैं थोड़ी दर पेले कार में किसके साथ रुमांस कर रहा था वो शैतान नहीं थी तुम राक्षासो हवस के वो मुझे आदित्या के बारे में पूछ रहे थे आदित्या और इदर ऐसे कैसे अगली बार चल गया इस सारे फसाब की जड़ अदित्य है अब देख मैं खुद उसका गेम ओवर करूगा देखती जा कमाद मैं तो यहां से जा रहें ज़िता वाद है या आदी वाद है सामने वैन आ रही है ए अदित्या ए सादू सादू मैं नर्जी माँँ जोड़ना यार नसीमा हो या चर्सीमा आपने को अंजली चाहिए मिल गई ना आसा ही बोला इसको जल्दी पेज पहले अंजली को इतर भेज पहले तू हो पार्सल या भेज फिर ये पार्सल उदर कुरियर होगा क्या दादा अभी थोड़ी देर पहले हमने उस दूसरी आदमी को अंजली सौपी थी ना अब उससे थोड़ी पता अंजली एक स्चेंज हो चुकी है उजड़ा चमन साइको चल जा प्लीज तुमारे हाइज झोड़ता हूं चली जाओ ना प्लीज या मजाकत ब़र चाले आज़ा जल गारी बच गए अंजली बील गए अजली को देना थाप को कैसे दे दिया मेरी हालत ततरस खाओ बॉइस कुछ पीने के लिए क्या अजय कोई पीने का टाइम है क्या क्योंकि मेरा गलासु करा आए कंट्री बार पर रुके क्या बार के बच्च्छ क्या अलू बनाना उसका पत्ना हमारे हाथ लगई और उसके हाथ में धेजा फ्राइ कर दिया है अब तू को ने रहे फिनिश कर दूगी अधित्य को फिनिश कर दूगी तो इतना चिला के क्यों बोल रही हो मैं वहरा नहीं हो कान के पड़े फट जाएंगे पहले ही बहुत कु क्या ब्रदा अगे का प्लान है तू बताना अदित्य को चौकु मार के मार ते त अधित्यको मारने का सोचा भी कैसे अधित्य मेरा लवर है उसे में अपने हाथ से मारू पा सपीश garlic अलो अभी तेरा ड्रामा बहुत हो गया है ज्यादा शाणा मत बन तेरी छावी अंजली आपन के पास है अरे वह अंजली नहीं पदमा है माना मुझे पदमा ही चाहिए जल्दी लेकर आए फिर सा मगजमारी मत चालू कर सीना पॉल तेरे को मंगती है कि नहीं हाँ मांगती है मंगती है ना मैंने सुना फिर मेर को बेरा क्यूं बोला है तो है तो ही आदेत्या है क्या आई हूं अपसे तरह क्या मचमाच चालू है हमारी लड़की बेच हम तरी बेचते है डैड आप जाओ और प्लीज वो कुछ भी बोला शांती रहना सादू की गैंग ने डैडी को ल पदमा यह दो रहा है दो रहा हो प्लीज मुझे खलत पद समझना मुझे अपनी खलत यह सुधारने के कई मौके मिले मैंने जो भी घपले किये उनको कच्रे की काली थेली में बांध के नाली में बहा देना मेरी बैचारी अंचली वह मेरी वज़ा से सब में फसी हुई है प तब तक थोड़ा धीराज रखो प्लीज हम हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे ओके अलो नर्सिमा बोल रहा हूं तो क्या करूं अब और क्या करेंगा फिर सामें गलत पार्चल दे दिया तुने ऐसा क्या और उसको सीधा माल कर तो हम लोग को बहुत गुमा रहा है में तेरा खुन पी जाओंगा और यह जो तेरी गल्फ्रेंड है ना हमारे पास उसको तुझे खुन डोनेट भी नहीं करने तूँगा वो तुम्हारे पास है और नहीं तो क्या कितना गुमाय करें तो अब अंजली तो अस नर्सिमा के पास है अब हम भी उनको ओरिजनल माल देंगे हाँ भाई पदमा हमारे पास से ले जाए और एंजली को लेकर आना मत भूल ना है उसको भेग हम लों के बाद और यह ले तेरा पार्चल जाओ पदमा मैं तुम्हारे हाँ जोड़ताओ प्लीज चली जाओ जरो मत मैं बचा लूँगा इसको लेंगे जाओ अजली कमला सादुवाई तेरा गेम बजाने को मंगता है या तो तेरा सरधार से अलग करेगा या कुला पुरी घुशा के तेरी भेल पुरी निकालेगा उसके मूड पेटी पेड़ेटे अलग हमें आदित्या आ ना बहुत तलेंटिड है अब तेर को उसमें ऐसा भी क्या दिखाने याद है उसने पद्द्मा के बारें में क्या बोला था वह तो है वैसे उसने बोला था उसकी अजली नाम की भी एग गल्रेंड है यानि क्यों सटके लिए वो उसकी तीसरी गल्फ्रेंड है डादा आप किसको पता कि उसकी कितनी सारी गल्फ्रेंड हैं हैड ओफिस एक है और ब्रांचिस कई सारी आज कल प्रोटेक्शन इतनी ज्यादा आ गई है कि सब चलता है पर एक लड़की जरूर आज इता कि रहा अधर जाए नमस्ते सर्ची क्या रहे पद्ना मिली कि नहीं जाल जल्दी पकड़ जलो रहे गाड़ी साइड में ले ले रोक रूप बात्रूम लगे है किसको इसको जा करवा गला आप यहीं रहे ना मैं इसके नहीं जाता किया आप यहाँ चल चल दी तर खोप्चमी चलते है नहीं बहुत घलत यह कि तुम्हें बहुत थेस पहुचाई, आम रहली सॉरी फॉर एवरिधिंग, जिस मुझे माफ करदो मुझे सिर्फ तुम चाहिए, आई लब यह सो मच जाहिए, आई लब यू सो मच ज मैं तुम्हारे बिना रह नहीं सकती आधित्या आधित्या लब यू टू चलो लेस्स केट मैरेड नाव अब तक कुंडली में सिर्फ राहू था अब तो राहू के तू शनी सब बढ़ गए कुट्टे के मौत मारने के लिए तैयार हो जाए अधित्या अधित्या इसारी पत्मा यहां पर बहुत कंफ्यूशन है यार यह उजड़ा चमन कौन है अधित्या पद्मा को इसवारे हवाले कर दे वरना याद नखितर कोई सिंदाने बचेला साद Ümm 2017 आधित्या रखा बेका तूने पड़ा पंगले पवरॉर्निंग देता हू पद्मा को मेरे हवाले कर दे वरना चू आज़ которой तो लेज़ा ब Clayton अब पता चला, तुम लड़कों के लिए पागल हो. अजली, बात कुछ और है, तुम समझ नहीं रही हो. कोई ज़रूरत नहीं, गो तु हैल, मैं जयन से शादी कर लूगी. अंकल, प्लीस चलिए. अंजली, मेरी बात पॉसनो, प्लीस. जब मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें किसी और की क्या सरूरत? तुम मेरे हो, हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे. आल लाफ यू. ये, चुप कर ले तो, देता है तर को प्ले आदी. आल किल यू, आल किल हूँ. प्ले, तुम्हें लड़की ही हूँ, अधी लड़की हीूँ. इसको क्या कचर के डिबे से उठाया था? चुपरे. चलो, जयन, चलते हैं. प्ले एक से और शादी किसी और से ये तो बेशर्मी की हद हो गई. पर मैं किसी और से प्यार नहीं करती हूँ. लेकिन मैं करती हूँ, ओके? मैं नहीं पद्मा पे फिदा, मेरा बेटा है. राइट पापा, देट्स मी. आई लव पद्मा. हमें एक होने से कोई तूफान, साइक्लॉन या सुनामी नहीं रोक सकती. यह तो थुदी एक बहुत बड़ी सुनामी है. एक तूँगा रप्टा लगाके, बता देती हूँ. देती हूँ. देती हूँ. यह वो है. तो यही है वो जिसके लिए तुम कह रहे थी, शादी कर लूगी, शादी कर लूगी है ना? जगपती, मुझे लगा था कि तुम्हारा बेटा एक असली मर्द है लेकिन यह तो एक लड़के के प्यार में पढ़नी वाला बहुत घटिया लड़का. मेरे बारे में गलत बोला ना तो बद्धुआ लगी की मदन मोहन, हाई दूगी, बद्धुआ दूगी, पापा छोड़ो ना, इसकी धुलाई करके इसको साफ कर दूगी मैं, मैं जो हूँ वो हूँ, मेरी और पद्बा की चोड़ी सुपर हीट है, बॉम्हारा अब इससे त अतना नेक और अच्छा लड़का है, प्लीज उसे छोड़ कर मत चाओ बेटी, आप भी मुझे अपना दुश्मन मत समझेए, मैंने जो किया, वो सिर्फ और सिर्फ आपकी भलाई के लिए किया, पता है मैं रीहाब में आपसे मिलने क्यों नहीं आती थी, ताकि मैं आदित् से दो साल दूर है कि आप कितने खुश और हिल्दी थे, और जब से वो आपकी लाइफ में वापस आया है, देखिए आपका क्या हाल हो गया है। I love you, Anjali. मैं तुम्हें तुम्हारी गलत संगत से छुड़वा के तुम्हारे सारे एव खत्म करना चाहती थी. आदित्या! आदित्या, अच्छा मॉगा है, भाग चलो. I love you, I love you, आदित्या. ये लड़की तुमसे बिल्कुल प्यार नहीं करती, तुम चलो. अरे हट, तुछे ये किसने का के मैं आदित्या से प्यार नहीं करती हूँ? मेरी जो मर्जी, भले ही मैं उसे मारूँ, डाटू या चिलाऊं, बट I love him and he loves me. आदित्या वो इंसान है जिसे सिर्फ मेरे लिए पूरे शेहर को हिला डाला. I love you, आदि. अंजी! Tension क्या पहले से कमें जो इसको भी अभी टपकना था. साइड में सरक सरक ये अदर से सठक ले बाबा, जलना मोटे. सुन्बे, बहुत हो गया चुहे बिली का खेल, जल्दी बता कमला काया नहीं तो. नहीं नहीं रुको. अगर मेरी बीटी को एक खरोज भी आई ना तो कोली मार दूँगा. अंकल पेवकुफी मत कीजिए, उसको मार दालेगा. चुप! ये सब तेरी मज़े से हुआ है, पहले तो तुझे मारना चाहिए. मार दो मुसीबत की चर्म है, उचर से उखार के फैग दो. मारना है तो मुझे मारो, अंजली को छोड़ दो. अच्छा, तेरे को मार के क्या मिलेगा? तु मर गया तो कमला काया, ये कौन बताएगा? तु सच में गदे की बड़ी वाली आउलाद है, उदी सीक्रेट लीग कर दिया. अब तो चोड़ाओ के बात करूँगा, तु मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता. अगर मेरी एक शर्त है, तु कमला को चोट नहीं पहुचाएगा. अगर कमला को कुछ नहीं करना होता, तो इसे क्यों जाने देता? अंजली भागो, पकड़ा उनको. अंजली! अंजली! प्यार में नाकाम होने वाला अक्सर खुद को तबाह कर लेता है पर तूने राजा शहर को तहस नहस करके अपना खोया प्यार फिर से पा लिया तेरी वज़े से Most Wanted Criminal साधू पकड़ा गया बोनस में नर्सिमा को भी पकड़ लिया लव्यू राजा हादी ठीको ना पादित्या मुझे यकीन है तुम अंजली का खयाल मुझसे बेहतर रखोगे हाद दो बेटा आजसी तुम्हारी दो फैज अंजली का झाल झाल झाल